हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं tally data को split करने के बारे में कि कैसे हम अपने tally के डाटा को split कर सकते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं split करना होता क्या है। split करने का मतलब ये होता है जब भी हम किसी चीज़ को पार्टों में डिवाइड कर देते हैं तो उसको हम जो है split बोलते हैं। यहाँ पे जो है tally में डाटा split का मतलब ये होता है कि जब हमारे पास डाटा बढ़ जाता है तो उसको हम जो है दो भागों में डिवाइड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक कंपनी बनाई हुई है जो कि एजुकेशन Simplicity 2023-24 में है। तो अब इसके अंदर मैंने क्या किया हुआ है, बाईस तेईस और तेईस चौबीस का डाटा एक ही कंपनी के अंदर रखा हुआ है। अब दोनों कंपनियों का डाटा ज़्यादा होने की वजह से मेरी जो tally है वो हैंग करती है, मेरा सिस्टम हैंग करता है, जिससे जो है मुझे एंट्री करने में परेशानी होती है या तो फिर मुझे वेट करना पड़ता है। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, डाटा को split कर देते हैं, जिससे जो है हमारा तेईस चौबीस का डाटा अलग हो जाएगा और बाईस तेईस का डाटा हमारा अलग हो जाएगा। या तो फिर हम इसके लिए जो है एक नई कंपनी क्रिएट करते हैं, बट नई कंपनी क्रिएट करने में दिक्कत हमें ये आती है कि हमें सारे के सारे ओपनिंग बैलेंस, चाहे वो लेज़र के हों, स्टॉक आइटम के हों, तो ये सारे के सारे हमें ओपनिंग बैलेंस फिर से डालने पड़ते हैं नई कंपनी में, और सारे के सारे लेज़र स्टॉक आइटम जितने भी हमने बनाए हुए हैं वो भी हमें दोबारा से क्रिएट करने होते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, एक नई कंपनी क्रिएट करने वाला हूँ, बट डोंट वरी, आपको जो है किसी भी लेज़र या फिर स्टॉक आइटम का जो है कोई भी ओपनिंग बैलेंस डालने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसका यूज़ जो है हम डाटा split करके करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ कि जो मैंने अभी ये कंपनी बनाई हुई है इसका जो है टाइम पीरियड इकतीस मार्च को ख़त्म हो जाएगा, और फिर से मुझे जो है इसी के अंदर अगर मैं डाटा सेव करूँगा तो मेरा कंप्यूटर और ज़्यादा हैंग होगा। तो मैं इसके डाटा को जो है यहाँ से split कर लेता हूँ। डाटा split करने के लिए आपने क्या करना है, अल्ट वाई प्रेस करना है अपनी गेटवे ऑफ Tally पे आके, या तो फिर ऊपर की साइड आपको डाटा का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस पर आपने जाना है और सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने दो तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, डाटा बैकअप ले लेना है, जो भी आपका डाटा है उसका आपने यहाँ से बैकअप ले लेना है। तो डाटा बैकअप के लिए मैंने एक दूसरी वीडियो में बताया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके उसको देख सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है, split पे आना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, वेरीफाई डाटा और split डाटा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, वेरीफाई डाटा पे क्लिक करना है। वेरीफाई डाटा का मतलब ये होता है कि अगर हमारे डाटा के अंदर कोई भी एरर है तो वो हमें यहाँ पे शो हो जाएगा। तो सिंपली आपने क्या करना है, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा और आपकी कंपनी का नाम लिखा आएगा। तो सिंपली आपने यहाँ पे एक्सेप्ट कर देना है इसको एंटर प्रेस करके। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि मेरे डाटा के अंदर कोई भी एरर इस टाइम पे जो है वो नहीं है, तो इसका मतलब ये डाटा split आसानी से हो सकता है। उसके बाद फिर से आपने क्या करना है, अल्ट वाई प्रेस करना है, या तो डाटा पे आ जाना है फिर से और split पे आके यहाँ पे split पे एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है आपकी कंपनी का नाम आ जाएगा और नीचे की साइड आपको जो है डाटा split में दो कंपनियों का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एक में है फर्स्ट कंपनी, दूसरे में है सेकंड कंपनी।
तो यहाँ पे आपकी टोटल दो कंपनियाँ क्रिएट होंगी, एक तो जो पहले नंबर पे है फर्स्ट कंपनी और नीचे दूसरे नंबर पे है जो वो सेकंड कंपनी। अब यहाँ पे होगा क्या, जो भी आपके इकतीस तीन में क्लोजिंग बैलेंस था वो जो नीचे वाली कंपनी है सेकंड कंपनी वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएगा। और यहाँ पे आपसे टाइम पीरियड भी पूछ रही है टैली की कब से आप इसे split करना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एक अप्रैल 2024 से। मतलब ये है कि इसका कि जब भी हम कोई नई कंपनी बनाएंगे तो वहाँ तक हमारा डाटा पीछे वाले सारे के सारे ओपनिंग जो है हमारी नई कंपनी में ऑटोमेटिकली चढ़ जाएँ। उसके बाद आपने क्या करना है, एंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से येस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे आपने एक्सेप्ट कर देना है और यहाँ पे continue to split company data को भी आपने येस कर देना है। उसके बाद थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा और आपका डाटा जो है वो split हो जाएगा। डाटा split होते ही आपके सामने तीन कंपनियां जो है वो शो होने लग जाएंगी। पहले नंबर पे वो कंपनी है जिससे हमने डाटा जो है split किया है और नीचे वाली दो कंपनियां वो है जो डाटा split होने के बाद हमारे पास बन के आई है। तो अब आपने क्या करना है, सारी की सारी कंपनियों को यहाँ से आपने बंद कर देना है। तो अल्ट एफ वन यहाँ पे आपने प्रेस करना है। जैसे ही आप अल्ट एफ वन प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपने एक एक करके इन सारी कंपनियों को शट कर देना है। तो मैं इनको यहाँ से शट कर देता हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है, जो भी आपने कंपनी बनाई है जिसमें आपने अपना डाटा आगे से सेव रखना है, मतलब कि 2023-24 की तो जो है हमारी पिछली कंपनी थी, 24-25 की हमारी यहाँ पे नई कंपनी है जिसमें हमने आगे डाटा सेव रखना है, उसको आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसका आपने यहाँ से नाम अगर चेंज करना चाहो तो नाम चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं नाम इसलिए चेंज कर रहा हूँ क्योंकि सेम जो है 2023-24 इस कंपनी के लास्ट में लिखा हुआ था। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको पीछे से जो है रिमूव करके 23-24 की जगह यहाँ पे मैं 24-25 लिख देता हूँ, जिससे जो है मुझे ये पता रहे कि हाँ मैंने इसी कंपनी में अब काम करना है। क्योंकि पहले जो है 23-24 दोनों कंपनियों में सेम आ रहा था जो हमने split करी थी, तो इसलिए यहाँ पे मैंने इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको एंटर एंटर प्रेस करके यहाँ से सेव कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको चेक भी करा देता हूँ कि मेरा जो है ओपनिंग बैलेंस और लेज़र जो भी मैंने क्रिएट किया हुआ था, चाहे वो स्टॉक आइटम है, कि मेरी इस नई कंपनी में आए हैं या नहीं आए हैं। इससे पहले मैं क्या करता हूँ, अपनी पुराने वाली कंपनी ओपन कर लेता हूँ और वहाँ से मैं किसी एक लेज़र को चेक कर लेता हूँ कि उसमें कितना बैलेंस था। तो मैं अल्ट एफ वन प्रेस करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं 23-24 वाली कंपनी ओपन करता हूँ। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एक लेज़र को ओपन कर लेता हूँ डी ए एल प्रेस करके। यहाँ पे मैंने लिखा अमित और अमित का लेज़र मैंने ओपन किया। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये क्रेडिट में है इसके। उसके बाद मैं फिर से अपनी दूसरी नई कंपनी जो कि मैंने split करने के बाद मेरे पास आई है उसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ से, जो कि 24-25 है। उसके बाद यहाँ पे मैं लेज़र सर्च करता हूँ अमित का और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है चौदह हज़ार पाँच सौ यहाँ पे मेरे जो है ओपनिंग बैलेंस में आ चुके हैं। डाटा split करते हुए आपने बस दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो ये कि आप हो सके तो इकतीस मार्च को ही अपने डाटा को split करो, और दूसरी ये कि अगर आप मल्टी यूज़र Tally यूज़ कर रहे हो उसमें डाटा split करने के लिए आपने सर्वर का यूज़ करना है। सर्वर पीसी वो पीसी होता है जिसके अंदर मल्टी यूज़र Tally का डाटा सेव होता है। आपने क्लाइंट पीसी यूज़ नहीं करना, सर्वर पीसी ही यूज़ करना है, उसी में से आपने अपना डाटा split करना है।